तो टेस्टमेंट्स आसुड़ों कारग, इसी बहुत इंपर्टन प्रेट लिए तचेक्टों या पिर संस्क्रः, तोनों मिसायाः के हम ये कारफ बहुत ही इत पॉर्ण, कारफ को Πढ़ने, कारफ किसे करते हैं सबसे पह Hampshire, क्रियात्य ऐफ़ती में, क्रियात्पन करने में, जो सहयर कुएता है, उसे हम लोग कारफ करते हैं . कारक के 8 ठेग होते हैं कि बोट पर देखे ही नहीं दिखा हुआ कर्टा कर्ड करल शंब्रदान आफादान शंबन अधिकरन और शंबोड तो चितने भी 8 कारक हैं सब के अलग अलग प्रशर्ग प्रशर्ग मतलब होता है चिन्द कारक चिन्द कारक चिन्द को करसर्ग के नाम से भी जानते हैं तो अलग अलग प्रशर्ग होते हैं कारक चिन्द अब तसी कर्टा कर्टा कर्शर्ग है ने कर्टा कर्टा कर्शर्ग है को कर्टा कर्टा कर्शर्ग है को के विए अपादान का क कारक कारक से संब्डव कायं के दिगरन का में पर शंभुदन का यह अर known औरर हम् των एक ए कर्टक, कुछ जानना ज़रूर है कि कर्टा कुसी कहेंगे तत्झ का प्रश्न उनकित के मातीं से उसको प्थ पैचारजना कोई कारक चिंखोंगे करता बोध होता हो या फिर हम लोग कर सकते हैं कारिक करड़े वाला करता खेलाता है जो की काम कर रहा है वह करता खेलाता है यदि हम लोग कहें राम आता आना तो क्या है लेकिन आने का गाल राम करता है इसलिए राम क्या है करता तो करता कारत की परिभाशा है काल होई कर णे वाले को करता करते हैं इसके प्रशा भी है ने, इसमें अब इसको पहचानने का नियम क्या है, अगर इसको पहचानने नहीं क्या हो समझ में, तो कौन प्रशुक करना चाहिए, क्रियां से पहले, कौन प्रशुक करने से जो उत्तर आपको मिलता है, तो वह समझ लीजिए, वह करता है, जैसे कि एतनी मेरीं दिखा है, वा अगर हमको इस सब्सक्राइब ना पता चले की कर्णा कॉल है तो हम लोग फोर्शन करेंगे मन में कौन आता है कौन आता है तहनेंगे जिस उत्तर में क्या पिलता है राणाम आता है तो राण कर्ता पोगे ओके? I think now clear it is अब सब्सक्राइब आते हैं कर्म कारत कर्म कारत है क्रिया का फल जिस पर पड़े उसे कर्म कारत करते हैं मतलब की क्रिया हो रही है किसके कार्म हो रही है जब जिससे पता चले उससे कहेंगे कर्म कारत जैसे वह पत्र लिखता है यदि हम कहते हैं वह पत्र लिखता है इसमें वह को करता हो गया लिखना भिजया है तो पत्र क्टर कर रहे हैं यहां पर प्रक्ष्ण करना है किस को किस चीज को लिखता है यदि अगर हमा हमें जैसे मैंने इसमें कहा करता कारती तो कौन है तो कौन प्रश्ण करना है उसमें लिखना है इसमें प्रश्ण करना किस को किस को प्रश्ण करना वर किस को लिखता है पत्र को लिखता है ठीक है? तो बख हो जाएगा करन कारग अब आते हैं मुझे लोग करन कारग करन का अठ होता है शागन मतलब कि जिसके द्वारा कारी को करना जिसके द्वारा कारी को कर ले उसे करन कारग रहते हैं जैसे वह कलग से लिटा है तो लिखने का कारिक इसके द्वारा बुढ़ा है कलम से तो कलम हो गया करन कारक देखें से चिन भी लगा हुआ है हर कारक में चिन भी लगे होते हैं अब उन लोग आते हैं संप्रदान कारक में कर्टा जिसके लिए कारी करता है करता दिसके लिए कारी करें उसे शंप्रदान कारक करते हैं शंप्रदान कारक का चिन है को और के लिए जैसे वह राम के लिए पुस्तक लाता है तो यहां किसके लिए अप्रश्ण करने पर जो उत्तर मिलेगा वह हो जाएगा शंप्रदान कारक ठीक है? वहाँ किसके लिए पुस्तक लाता है राम के लिए तो राम के लिए हो जाएगा संप्रदान कारक और एक और चीज़ होता है जब किसी को कोई बस्तु दे दी जाती है दान कर दी जाती है उसमें भी संप्रदान कारक होता है जब किसी को कोई बस्तू दी जाती है, वहां भी संप्रदान कारक होता है, ठीक है, आप आते ही हैं आपादान कारक, आपादान कारक कारक मतलब होता है, जो एक बस्तू से दूसरी बस्तू अलग हो रहा है, तो वह हो जाएगा आपादान कारक, जैसे वह विद्यालेश से आता तो विद्यालेशे अलग हो रहा है देखिए एक चीज और है यहां पर करण कारख प्रेशन बहें सेख और आपानाज कारख में है तो लेकिन यहां सेख मतलब के द्वारख और यहां सेख मतलब अलग होने के रहा है ठीक है? फिर आते हैं लोग वो शंबंद कारख शंबंद कारख का चिन है का, के, की और रा, दे, री जब संग्या या सर्वनाम का एक उच्चरशी शंबंद जहां दिखाई दे वो हो जाएगा शंबंद कारख इसमें दश्ट करना है किसकी? किसका? किसके? जैसे गीता की वहन विवार है तो यहां पे किसकी वहन विवार है? गीता क्या होगे? संबंद कारख तो इस तरह से होगया संबंद कारख का पाप एकी और रा देगी किसकी किसके कहने पे जो उत्तर मिलेगा वह हो जाएगा संबंद कारख अब रा रेडी क्या हुआ? मतलब मेरा, मेरी, मेरे तो इस तरह से संबंध कारत का यहाँ हो गया विगपती चिन अब आते हैं अधीकरन कारत अधीकरन कारत क्या है? क्रिया का आधा जिस तर वो मतलब कि क्रिया जो है वब कहा हो रही है यह जहां अगर पता चले वह हो जाता है अधीकरन कारत जैसे पक्षी आकास में उड़ते हैं कहां उड़ते हैं पक्षी जब रहा हो जो ही आकास में दो अडिकरन कारत जैसे वह खाड पर बैठा है वह कहां परपेड़ा है खाट पर तो यह भी हो गया अधिकरन का लिए इस तरशे अधिकरन के उंकार के प्रशन है ने और परब अब आते हैं शम्बोधन शब्द के जिस रूप से किसी को बुलाने के लिए प्रयोग किया जाता है यह सब्द का जिस रूप से जैसे हे कृष्ण यहां आओ तो हे शब्द का प्रयोग किये अरे शुनो अरे यह सब्द जो है वह हो गए शम्बोधन कारत इस तरह से कुल्विला के कारत के आठकर बेदू के प्रशन ना पे बैने अच्छे से आप लोगों को समझाने की कोशिश अब यहां पे दो चार प्रश्ट में आप सिक करती है कारत के कितने भेद होते है यदि मैं आपसे यह कोशिन करू तो इसका अंसर क्या आएगा कारत के आठ भेद होते है दूसरा है अलग होने के अर्थ में सेक अपरयोग किस कारत से होता है जब किसी से कोई बस्तू अलग होरी वो तुह कौन सा कारत प्रियोग होगा आपा दान कारत नेक्स टाइट किसी को बुलाने या आपको कारने के लिए कौन से कारत का प्रियोग किया जाता है श्रम बोधन कारत ताम घर्ष निकला कौन सा कारत होगा आप आदान कारक, क्योंकि वह घर से अलग हो रहा था इस तरह से कारक आप लोगों को अच्छे सिर्थ समझाया हुआ को विद्ध अब आई आप लोग सभी कारक के चिन जाने और उसकी विभक्तियन जाने उन सबसे एक एक कर्थे वाक्य बनाते हैं सबसे कहले क्या खाँ? याम है कर्था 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 के उधारन दीजे कर्था कर्था के उधारन आप लोगों को बना सकती है जैसे की रां पंदा है राम पढ़ता है तो कर्था कौन है यापे? राम दिखें राम हो गया कर्था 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 यहापे हम उधी जल्धी लिख सकते हैं कर्था एक कर्था क्या लोग सबसे अब आता है यह दूसरा कर्था बढ़ता है राम करन आता है राम क्यास कर्था कर्था कर्या क्या है यह दो थी जयार क्या यहाणा है राम पर्थ पढ़ता है तो परिभाशा याद आया आपको परिभाशा है काट करन कारकी कि जिसके क्रिया का आधार क्रिया का प्रभाव जिस पर पढ़े क्रिया का प्रभाव जिस पर पढ़े वह हो जाता है क्या कर्मकारण तो यहाँ पर पढ़ने काम पहुआ कि इस पर हो गाए पत्र पर तो पत्र क्या हो गया कर्मकारण ओके अब आते हैं थार्ड मंपर कर्मकारण कर्मकारण का चिन होता है ते अब कर्मकारण की परिवाजा क्या थी कि कर्मकारण जिसके द्वारा कारणी करे यहाँ राण कर्मक से लिखता है कर्मक से लिखता है तो लिखने का पार किसे हो रहा है लिखने का तीक्रिया कर्मक के द्वारा होगी है तो यहाँ पे कर्म से हो गया क्या कर्मकारण पेरं कारण नेक्स्स ता दे है चौठा शंप्र्दार शंप्रदां संतला कार्ण की परिभाता है करता जिसके लिए कार्ण कार्ण तो जाएगा इसका उठान हुगा लां मा के लिए हला कार्ण करता जिसके लिए कार्ण कार्ण मा के लिए मा के लिए हो गया शंप्रण कार्ण अब अब देने नेक्स अगू अब कुंसा करें होगा? आप अदाम करें आप अदाम करें इस अदाम करें जब किसी से कोई बस तो अलाग भोती ने जल से वहाँ जिद्याले स्थे आता है तो वह कहां से वहाँ बदाम करें? विद्याले स्थे तो विद्याले स्थे हो जाएगा क्या? आप अदाम करें नेक्स्ट है फिक्स नमबर शंपन्द करता जिससे संबंद लिखाता है वो शेट लिए संबंद करें जल से राउड भी बहन आती है इसकी बहन राउड प्रिया बजाएगा शंबंद करें नेक्स्ट अधीकरण अधीकरण कारण की पड़ी भाशा है क्रिया का आधा जिसकर हो उसे दिखरण कारण करें जल से वहाँ खाट कर बैठा है बैठना क्रिया हो कहाँ पर बैठा ले खुशन करने में क्याँसे मिलता है खाट कर तो खाट कर अधीकरण करना लास्ट शंबोधन शंबोधन कारण की पड़ी भाशा जाती जब किसी को शंबोधित करने के लिए जिन सब्लों का प्रियोग किया जाता है अधीकरण करता है जैसे की हे क्रिष्ण हे क्रिष्ण यहां आओ यहां पर क्रिष्ण को खुलाने के लिए किनका हुजित के लिए हे क्रिष्ण शंबोधन अब सारे उन भारत से आपको अच्छे से समझा गया होगा कि सारे का रखके आठो भेड़ों के कैसे उठाने चरीप हम लोग बताचों क्रिष्ण